नमस्कार बच्चों, bio booster Dr.SUMANT SINGH SIR YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। आज का 1MIN 1QUESTION SERIES का सवाल लिया गया है ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज से। क्वेश्चन है, a toxic substance responsible for the chills and high fever recurring every 3 to 4 days in malarial fever is. Option A है इंटरफेरॉन, ऑप्शन बी है हीमोजोइन, ऑप्शन सी है हेरोडिन और ऑप्शन डी है कोलोस्ट्रम। क्वेश्चन एक बार फिर से मैं आपको बता दूं, कह, कह क्या रहा है। कह रहा है कि मलेरिया, जब मलेरियल फीवर में हर 3 से 4 दिन में चिल्स के साथ हाई फीवर आता है, वो किस टॉक्सिक सब्सटेंस के वजह से आता है। तो इसका सही ऑप्शन चला जाएगा option B haemozoin. Option B haemozoin इसका सही आंसर है। ऐसी तमाम वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें। ओके बच्चों, थैंक यू बच्चों।